वीडियो हाउ टू क्लीन बाथरूम टाइल्स और टैप्स की सक्सेस के बाद आज मैं आपके लेके आई हूँ हाउ टू क्लीन मार्बल फ्लोर रेगलर क्लीनिंग के बावजूद मार्बल पे कुछ ऐसे स्टेंज हो जाते हैं जिने निकालना कई बार काफी मुश्किल हो जाता है इस वीडियो की रिक्वेस्ट भी थी और मुझे भी अपने मार्बल से कुछ स्टेंज को निकालना था क्यूंकि हाल ही में हमने कुछ वुडन वोक करवाया है जिसकी वज़ा से ग्लू और अदर कैमिकल के स्टेंज मुझे जगा जगा नज़र आ रहे थे और वो स्टेंज इतने स्ट्रॉंग हो गए कि लगा अब असानी से नहीं निकलेंगे तो इसी लिए मैंने इन क्लीनर्स को लेके कुछ रिसर्च की और आज इस वीडियो में आप ही के सामने मैं इन स्टेंज को क्लीन करके भी दिखाऊंगी वीडियो शुरू करने से पहले दो चीज़ें क्लीर करना चाहूंगी फर्स्ट फिंग ये कोई स्पॉंसर वीडियो नहीं है क्योंकि मैं स्पेशली किसी प्रड़क्ट को प्रमोट नहीं कर रही हूँ आप बाय करना चाहें देन फाइन अगर आपके पास कोई और इन से भी अच्छा क्लीनर है तो प्लीज कॉमें सेक्शन में बताएं ताकि दूसरों को भी हल्प मिल सके सेकिंड फिंग बहुत हाड स्टेंज और काफी ज़ादा प्लेस को क्लीन करने में बेकिंग सोडा बेस्ट डियावाई क्लीनर उतने एफेक्टिव नहीं होते और अपने फ्लोर को क्लीन करने के लिए अगर कभी-कभी हम कैमिकल बेस्ट क्लीनर का यूज करते भी हैं तो इस नॉट आ बेग इशू सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ आर क्लीन मार्बल क्लीनर इसके डिस्क्रिप्शन के कॉर्डिंगली ये एक नॉन एसेडिक लिकुड कंसेंट्रेट है जो ग्रीस, ग्राइम, सॉयल और डर्ट वगरा को इजीली क्लीन कर देता है और इसे मार्बल को कोई नुकसान भी नहीं होता, 500 ml की बॉटल की कॉस्ट 155 रुपीज है, ऑनलाइन अविलेबल है, बट टू बॉटल आपको एक साथ मिलेंगी, तो डिलीवरी चार्जिस वगरा मिला के ये दोनों बॉटल मुझे 400 में मिली है, अगर आप बाइ करना चाहें तो इसका लिंक ये कोई दास एंटरप्राइस कंपनी का प्रड़क्ट है, जो आपको चंडिगर मुहाली, पंचकुला, बद्दी, कालका, जलंदर और लोध्याना वगरा में हार्डवेर की शॉप्स पे इजीली मिल जाएगा, इस क्लीनर के अकॉर्डिंगली बिना कोई साइट एफेक्ट इसका यूज कर रही हूँ, तो चलिए अब देखते हैं जो दावा ये परड़क्ट कर रहे हैं, वो कितना सही है, इन दोनों स्टें रिमुवर्स को हम स्प्रे बॉटल में फिल किया है मार्बल मास्टर, और ग्रीन पॉटल में फिल कर रही हूँ, आर क्लीन मार्बल क्लीनर ये स्टेंड टीवी एरिया के पास पिछले चार साल से है, क्योंकि यहाँ पे जो सेटिंग पहले थी, उसे निकलवा के कुछ चेंजिस करवाए गए थे, और पहले की सेटिंग से ग्लू की निशान और उस पे डस्ट की वज़ा से ये स्टेंड कभी पूरा साफ ही नहीं तो इस स्टेंड पे चौक से मैं निशान लगा रही हूँ, क्योंकि दोनों क्लीनर से हम इसको साफ करके देखेंगे, एक वेट क्लोध से पहले मैं इसको थोड़ा साफ करूंगी और एक साइट पे लगा रही हूँ मार्बल मास्टर और दूसरी साइट पे लगाऊंगी आर क्लीन मार्बल क्लीनर ठोड़ा रब करके एक मिनट के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद थोड़ा सा पानी ड्यालके स्क्रबर से स्क्रब करेंगे, गैंक्लीन विट वेट क्लोध दो थीन भार इससे साफ पानी से अच्छे से साफ कर लेए ताकि कुई का कोई पार्ट आप देख रहे हैं, यह कोई stain नहीं है, यह white cement है, जब हम termites की medicine करवाते हैं, तो floor में drill से hole करवानी ही पड़ते हैं, और उसके बाद white cement से उसको fill कर देते हैं, और देखें, यह अब पूरी तरह से साफ हो चुका है, you can see the difference, सेम ऐसे ही दूसरी तरफ का स्टेन भी हम क्लीन कर लेंगे कोई डिफरेंस नहीं है दोनों ही क्लीनर्ज में स्टेन को बिलकुल रिमूव कर दिया है ये बाकी के निशान हाल ही में करवाए गए वुडन वॉक से मिरे हैं चलिए इन्हें भी क्लीन कर लेते हैं मैं आलग अलग स्टेन्स पर दोनों ही क्लीनर्ज का यूज कर रही हूं और रिल्ज रेली गूण। तो यह तो थे marble stain removers लेकिन alternate days पे marble tutor के साथ मॉपिंग करने से काफी dirt clean हो जाती है but this product is optional जुरुरत के बिना कुछ भी बाय ना करें I wanted to help those people जो marble stain से परिशान है so यह review मैंने आपको दे दिया है video helpful लगे तो please like करें और share करें अपने friends and family के साथ subscribe करें मेरे channel को bell icon के साथ to get notification of new videos it's totally free तो मिलती हूँ आप से new video में new topic के साथ till then bye take care and stay healthy